एक और जहाँ पर हनुमान जन्मोत्सव पर 1000 किलो के लड्डुओं का भोग लगाया जाएगा। महाकौशल का पहला एक टन का लड्डू जबलपुर में निर्मित हुआ है। गुजरात और महाराष्ट्र के कारीगरों ने मिलकर एक टन लड्डू का निर्माण यहाँ पर किया है। लड्डू उनकी ओर से बनाया गया है और जबलपुर के पचमठा मंदिर समिति यहाँ पर उन्हें ये महाभोग अर्पित करेगी, महाभोग लगाया जाएगा। तो एक टन का लड्डू यहाँ पर महाराष्ट्र के कारीगरों ने मिलकर यहाँ तैयार किया। हनुमान जन्मोत्सव के इस खास मौके पर ये किया जा रहा है, जहाँ पर एक टन लड्डुओं का निर्माण यहाँ पर किया गया और इसके बाद जबलपुर के पचमठा मंदिर समिति महाभोग यहाँ पर लगाएगी। तो गुजरात और महाराष्ट्र के कारीगरों ने मिलकर इन लड्डू का निर्माण किया है और एक टन लड्डू यहाँ पर लड्डू की मात्रा बताई जा रही है। जबलपुर की खबर है, हनुमान जन्मोत्सव के खास मौके पर एक हजार किलो के लड्डू का भोग लगाया जाएगा। तो जबलपुर की खबर, जहाँ पर हनुमान जन्मोत्सव पर 1000 किलो के लड्डू का भोग लगाया जाएगा और गुजरात और महाराष्ट्र के कारीगरों ने मिलकर यहाँ इन लड्डू को तैयार किया है और 1000 किलो का लड्डू हनुमान जी को अर्पित किया जाएगा। जबलपुर के पचमठा मंदिर समिति उन्हें ये महाभोग अर्पित करेगी और कारीगरों ने मिलकर इतनी बड़ी मात्रा में लड्डुओं का निर्माण किया है। लड्डू उनकी ओर से बनाया गया है और अब यहाँ हनुमान जी को इसे अर्पित किया जाएगा। महाकौशल का पहला एक टन का लड्डू जबलपुर में बना हुआ है। जबलपुर में ये लड्डू निर्मित हुआ। चलिए इसी मामले पर और भी ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ MP bureau head Ajay Tripathi जुड़ चुके हैं। अजय जी, जानना चाहेंगे 1000 किलो लड्डू का भोग यहाँ पर अर्पित किया जाएगा महावीर को, क्या कुछ अपडेट इस पर? अजय जी, आपको आवाज मिल पा रही है हमारी? लगता है संपर्क उनसे नहीं हो पा रहा है। तो गुजरात और महाराष्ट्र के कारीगरों ने मिलकर एक टन का लड्डू यहाँ पर बनाया है और हनुमान जन्मोत्सव के इस खास मौके पर 1000 किलो के लड्डू का भोग उन्हें लगाया जाएगा, अर्पित किया जाएगा। महाकौशल का पहला एक टन का लड्डू जबलपुर में निर्मित हुआ है और साथ ही साथ आपको बता दें कि गुजरात और महाराष्ट्र के हलवाइयों ने मिलकर, कारीगरों ने मिलकर इन लड्डुओं का निर्माण किया है। तो इतनी बड़ी मात्रा में इन लड्डुओं को बनाया गया है। 1000 किलो ये लड्डू यहाँ पर निर्मित की गई है और इसी के साथ आपको बता दें कि हनुमान जी को ये महाभोग अर्पित किया जाएगा। चैत्र।